फाइनली हमारे ऑनलाइन कोच अब हमें फिजिकली अवेलेबल हो गए हैं।
ये मिठाई भी बांट दीजिए, खुशी का मौका।
मिठाई तो बनती है इस बात पे। इनसे पहले भी हम लोग एक और ऑनलाइन कोच को भुगता चुके हैं। मान गए भाई, लेना कोच गोरा ही है, ऑनलाइन भी चलेगा। खैर, इंग्लैंड में Garry Kristen ने टीम मेंबर से मुलाकात की है और अपनी निगरानी में आज प्रैक्टिस भी करवाई है। इंग्लिश प्लेयर्स भी अभी ipl को छोड़कर आए हैं। इनसे मैं पूछना चाहूंगा कि भाई क्यों आए हो? वो सुनील अंकल डंडा लेकर ढूंढ रहे हैं तुम लोगों को, बहुत गुस्से में आए हुए हैं। ऐसी पनिशमेंट मिलेगी अब तुम लोगों की गाड़ियों के टायर की हवा भी निकलेगी और इलेक्ट्रिसिटी के मीटर्स भी कटेंगे। इंग्लैंड के सब प्लेयर इंडिया से और कुछ लाए हों ना लाए हों, फॉर्म जरूर लेकर आए हैं। भाई बटलर भी फॉर्म में आया, Bairstow, Will Jacks, Sam Curran, बस टॉपले भाई जरा तैयारी में है अभी। समझ नहीं आ रही, अभी सीरीज भी हम लोग ही जीत कर आए हैं और अब प्रेशर भी हम लोग ही फील कर रहे हैं। ipl से याद आया, मैं कहीं सुन रहा था कि सैम करन ने कहा है कि ipl की एक एक बॉल फिक्स्ड होती है, इसलिए नेक्स्ट ईयर हम लोग नहीं जाएंगे। मुझे तो कंफर्म नहीं है कि ये फेक न्यूज है या नहीं, आप लोगों को पता हो तो जरूर बताइएगा। लगता तो वैसे वो बच्चा ही है, शायद सुनील अंकल के डर से बोल दिया हो उसने। और सैम भाई से मैं ये कहना चाहूंगा कि भाई ये 36 सीजन खेलकर आपको ख्याल आया है, कहीं पीएसएल में आने का इरादा तो नहीं इसका, नॉटी बॉय। खैर back to Pakistan practice session, जिसमें हमने देखा है कि सब प्लेयर्स पावर हिटिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं, इवन के बाबर भाई भी। बाबर भाई ने वो इंटेंट वाली बात को सीरियस तो नहीं ले लिया। बाबर भाई आप बस नेचुरल गेम खेले, बाकी सबको इंटेंट दिखाने दें, क्योंकि आप और रिजवान ही तो हमारी बैटिंग में रीढ़ की हड्डी, बल्कि दिल, गुर्दा, कलेजी सब कुछ हो। मैं पहले ही बता रहा हूं, अगर इन्होंने हिटिंग शुरू की इनसे पूरे 20 ओवर्स भी नहीं खेले जाने। हालांकि दिल से ख्वाहिश तो मेरी भी यही है कि पाकिस्तान टीम जरा एक्साइटमेंट के साथ ये 200-200 रन मारे और चेज करे, वरना हम लोग तो वो 180 और 190 पे अटके रहते। अगर 180 का टारगेट मिल गया तो, तो भी वन साइडेड मैच हो जाता है, और अगर 200 का टारगेट मिल जाए तब भी वन साइडेड मैच हो जाता है। हमें पता होता है इनसे चेज नहीं होना। इस दफा हम लोग इंग्लैंड की स्ट्रीक तोड़कर ही आएंगे। बाबर भाई बस हारिस और शादाब भाई को बोले कि वो लोग बॉलिंग में कोई इंटेंट ना दिखा दें। इंग्लैंड के अगेंस्ट फर्स्ट मैच में उम्मीद है कि हारिस रऊफ भी बॉलिंग करें और Saim ayub के साथ ही हम लोग ओपनिंग करें, क्योंकि प्रैक्टिस सेशन में साइम और उस्मान खान पे क्रिस्टन काफी इंटरेस्ट ले रहे हैं। हालांकि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि साइम की जगह वर्ल्ड कप में मोहम्मद हारिस को ले जाया जा सकता है। यकीनन अगर साइम को चांस दिया जा रहा है और वो इसमें भी परफॉर्म नहीं कर पाए तो ये उनका लास्ट चांस होगा। और फर्स्ट मैच की weather Updates ये है कि भाई बहुत धुआंधार बारिश बताई जा रही है, होप्स हो कि मैच वॉश ना हो जाए बस। इसके साथ ही आपको बताएंगे कि मोहम्मद हफीज ने भी वर्ल्ड कप के लिए प्रिडिक्शन किया है, जिसको देखकर आप लोग भी कहेंगे कि भाई ना ही करते तो अच्छा था। खैर उन्होंने कहा है कि Babar and company West Indies की पिचेस पे स्ट्रगल करेगी। ये सल्यूट है हफीज भाई को, क्या कोई प्रिडिक्शन किया। भाई हम तो अपने घर की पिचेस पे भी स्ट्रगल ही कर रहे होते हैं, एज तो दूसरी टीमों को मिलता है।
उनके अकॉर्डिंग वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज और इंडिया, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में से कोई एक सेमीफाइनल तक पहुंच सकती है। और पाकिस्तान के बारे में he is not sure. Sure तो कोई भी नहीं है हफीज भाई, हम लोग तो पहले भी कुदरत के आसरे पे चलते हैं, सेमीफाइनल तक तो पहुंच ही जाएंगे। बट ऑनेस्टली दिल से हम सब यही चाहेंगे कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीत कर आए। ipl से भी बड़ी खबर आ रही है जिसमें शर्मा भाई की कोई ऑडियो लीक कर दी है स्टार स्पोर्ट्स वालों ने, जिसके बाद रोहित भाई हाथ जोड़कर विनती करते हुए नजर आ रहे हैं दूसरे चैनल्स को कि भाई ऑडियो तो बंद कर दो। वो बेचारा चाहे वैसे ही मजाक कर रहा हो, उस मासूम को थोड़ी पता था ये मजाक कितना भारी पड़ने वाला है। सब चैनल्स और फैंस ने उस ऑडियो से अपनी अपनी अकल के हिसाब से मतलब निकाल लिया है और अब आराम से लगे हुए हैं। वैसे निहायत ही कोई थर्ड क्लास हरकत है। आपस में भी जब दोस्त मिलते हैं तो सौ बातें चल रही होती हैं, गंदे जोक्स चल रहे होते हैं, गालियां चल रही होती हैं। अब उन सबको तो हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते भाई। अगर सेलिब्रिटीज की 90% लाइफ पब्लिक है तो कोई 10% तो उनको प्राइवेट रहने दो आप लोग। आप लोगों की इस बारे में क्या राय कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, हंसते रहे। और हमारा वन के सब्सक्राइबर्स का टारगेट है तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो। बाय।